Hello guys, welcome to learn e sport channel. So guys, जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है वो ये है कि हमारी भारत सरकार ने 59 Chinese apps को कम्प्लीटली बैन कर दिया है India से। तो ये India की डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक माना जा रहा है। आप देख रहे होंगे कुछ दिनों से, कुछ महीनों से गलवान वैली में जिस प्रकार से तनाव छिड़ा हुआ है, तो हमारी आर्मी, एयरफोर्स और नेवी जिस तरीके से वहां बॉर्डर पे रह के जवाब दे रही है, वहीं हमारी ministry of information technology ने बहुत बड़ा कदम उठाते हुए 59 Chinese apps जो कि भारत की ऐप मार्केट में बहुत बड़ा धमाल मचा रही थी, for example TikTok, UC browser, Shareit, ये Xender, ये सारी apps को कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है आज रात 12 बजे से। तो गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आइए समझते हैं। देखिए अभी यहाँ पर ट्वीट आया हुआ है government of India, ministry of information technology and electronics का, उसमें बताया जा रहा है 59 mobile apps को कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है। अब गाइस यहाँ पे ये बैन क्यों किया गया है ये भी जान लेते हैं, क्योंकि देखिए ये prejudicial to sovereignty integrity, Bharat की कहीं ना कहीं सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी को भंग करता है, डिफेंस ऑफ India को भी ये इफेक्ट करता है, सिक्योरिटी ऑफ स्टेट, भारत की सिक्योरिटी में भी सेंध लगाता है और पब्लिक ऑर्डर को भी डिस्ट्रॉय करता है। इन सारे रीजंस का यहाँ पर वैल्यू दिया गया है और इसको बताया गया कि ये सारे रीजंस कहीं ना कहीं हो सकते हैं इन 59 Chinese apps को बैन करने के लिए। तो ये ऑफिशियल ट्वीट है गाइस, और गवर्नमेंट ऑफ India का प्रेस रिलीज भी आया है जिसमें आप ये पूरा पढ़ सकते हैं, आर्टिकल है, इसमें मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। तो ये जो आ, किस सेक्शन के तहत है, तो ये सेक्शन 69 ए को अमेंड किया गया है IT act के। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन सकता है आपके पेपर के लिए। सेक्शन 69 ए है IT act का, ठीक है गाइस। और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो C E R T I N है, computer emergency response team of India has also received many representation from citizens regarding security of data in breach of privacy. तो गाइस ये जो Chinese apps ban की गई हैं, इनका जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा था वो ये हो रहा था कि प्राइवेसी इशूज़ बहुत ज़्यादा आ रहे थे कुछ दिनों से इनको लेके। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो सरकार द्वारा टारगेट किया गया है वो ये टारगेट भी है कि जो चाइना द्वारा टेंशन्स क्रिएट किए जा रहे हैं बॉर्डर पे, उनको लेके भी इन Chinese apps को बैन किया गया है। तो ministry of home affairs का जो एक लेटर आया था उससे भी ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को हमको यहाँ पर मिल रहा है। अब गाइस देख लेते हैं एक बार कंप्लीट लिस्ट क्या है इन बैंड app की। <clears throat> तो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, सारा चीज़ें एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे TikTok, तो TikTok जो कि सबसे ज़्यादा प्रिवलेंट है हमारे India में, यंगस्टर्स के बीच में, और कहीं ना कहीं उनकी ज़िंदगी भी वो डिस्ट्रॉय कर रहा है। तो ये कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है और इसका एक अल्टरनेटिव ऐप मित्रों भी लॉन्च हुआ है इंडियन मार्केट में, Shareit, जिसमें हम फाइल शेयर करते हैं। तो इसके देखिए अगर हम बात करें Shareit का, जो कि एक इंपॉर्टेंट ऐप हुआ करता था हमारे लिए, आप इसके अल्टरनेटिव भी जैसे फाइल्स बाय गूगल है, ठीक है, हमारा जैसे शेयर ऑल है, ये सारी चीज़ों का भी आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। UC Browser बहुत लोग यूज़ करते होंगे UC Browser, तो UC Browser का जो अल्टरनेटिव है वो गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, आप उन सब का भी यूज़ कर सकते हो। Clash of Kings जो कि बहुत लोकप्रिय गेम हुआ करता था, उसको भी बैन कर दिया गया है। DU battery saver, Helo, Likee, Mi community, Mi community जो रियलमी के, एम आई के जो भी फ़ोन्स आते हैं या फिर उसके हैंडसेट्स आते हैं उसमें प्री इंस्टॉल्ड होता था, तो उसको भी बैन कर दिया गया है। ब्राउज़र्स हैं, वायरस क्लीनर्स हैं जो इंपॉर्टेंट है, WeChat यूज़ में आता था, UC News, इसको भी बैन कर दिया गया है, Xender, तो शेयर ऑल इसका अल्टरनेटिव हो सकता है। और देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं हमारे यहाँ पे। We go वीडियो भी काफ़ी चलता था इंडियन मार्केट में, इसको भी बैन कर दिया गया है। और जो है यहाँ पे वॉल्ट हाइड है, इसको बैन कर दिया। DU Browser है, cam scanner बहुत इंपॉर्टेंट ऐप है, मैं कहूँगा cam scanner is the most important app for the Indians, क्योंकि हम लोग अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को जो स्कैन करते थे वो cam scanner के थ्रू ही करते थे। तो इसका एक अल्टरनेटिव जो हो सकता है वो क्या हो, क्या हो सकता है, note block. Note block is the alternative. एक और है माइक्रोसॉफ्ट लेंस भी आप यूटिलाइज कर सकते हो इसमें, ठीक है, तो ये भी हो सकता है। स्वीट सेल्फी काफ़ी लोकप्रिय ऐप है इंडियन मार्केट का, और वी मेट, ये सारे ही ऐप्स हैं, ये सबको क्या कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। तो गाइस ये एक शॉर्ट वीडियो था लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो था कि कहीं ना कहीं हमारी भारत सरकार भी चीन के प्रति एक आक्रामक रुख अपना रही है और उसको जताना चाह रही है कि जिस प्रकार से टेंशन्स क्रिएट किए जा रहे हैं चाइनीज़ आर्मी के द्वारा या फिर पीएलए के द्वारा, हम उसको कहीं दूसरे स्तर पर भी ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और अभी गाइस ये सिर्फ Chinese apps को ही बैन किया गया है, धीरे धीरे जैसे आपने देखा होगा महाराष्ट्र में एक पाँच हज़ार करोड़ रुपए का ऑर्डर भी कैंसिल कर दिया गया था, ठीक है, एक प्रोजेक्ट कैंसिल कर दिया गया था। इसी तरीके से कुछ टाइम बाद आने वाले समय में भी जो चाइनीज़ मोबाइल्स होते हैं उनके ऊपर भी प्रहार किया जा सकता है। तो बहुत सराहनीय कदम है भारत सरकार द्वारा और ऐसे कदम उठाने चाहिए उन देशों के खिलाफ जो भारत के खिलाफ बॉर्डर पे टेंशन्स क्रिएट करते हैं या फिर भारत की जो प्राइवेसी इश्यूज़ हैं उसमें भंग डालते हैं। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe, share this channel. Thank you guys, bye.